Hi eleventh, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता। जैसे कि कल गाइस 12th Class की वीडियोस आई थी accounts की स्ट्रेटेजी पर, आज 11th की है accounts की स्ट्रेटेजी पर। आई नो आप लोगों को accounts थोड़ी डिफिकल्ट लगती है, class 11 के लिए बिल्कुल ही न्यू सब्जेक्ट होता है, राइट? सो गाइस आज हम बात करेंगे कि कितने चैप्टर्स हमारे फर्स्ट टर्म में आ रहे हैं और हमें उसे कितना समय देना है, क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को ऐसा लग रहा है कि भाई accounts तो हमारी कंप्लीट ही नहीं हो पाएगी क्योंकि समझ नहीं आ रही है। सो गाइस समझने के लिए या समझाने के लिए मैं हूँ, चिंता मत करो। कोई भी क्वेरी होती है, छोटे से छोटा वर्ड भी अगर नहीं समझ आता तो आप इंस्टा पर मैसेज करके पूछ सकते हो, राइट? इसके अलावा गाइस आपको कौन से चैप्टर को कितना समय देना है वो आज के इस वीडियो में हम ध्यान से देखेंगे और उसे समझेंगे भी, क्योंकि टाइम टेबल अगर आपने बना लिया है उसे फॉलो करने के लिए टारगेट होना चाहिए। टाइम टेबल जो भी आपने बनाया गाइस अपने अकॉर्डिंग बनाया, लेकिन accounts के लिए मिनिमम आपको डेढ़ से दो घंटा रखना है। अगर आप दिन में डेढ़ से दो घंटा accounts नहीं पढ़ोगे गाइस तो एट दी एंड जाके आपके ऊपर बहुत प्रेशराइज आ जाएगा और आप चीज़ें सीख नहीं पाओगे। सो, अगर आप accounts को सच में सीखना चाहते हो तो आज से उसे समय देना स्टार्ट करो। नया समय मतलब नया मंथ स्टार्ट होने वाला है, टू मंथ्स का है, सितंबर से अक्टूबर में आप अपना कोर्स बहुत इजीली कवर कर सकते हो। यानी कि ये जो सेशन हमारा 2021 से 22 का रहने वाला है, आसानी से आप कर सकते हो। कैसे? जब आप टाइम टेबल के साथ अपने टॉपिक, अपनी स्ट्रेटेजी बना के चलोगे, अपना एम डिसाइड करके चलोगे कि मुझे इतना तो करना ही करना है। अब गाइस जो आपके फर्स्ट फोर चैप्टर है, यानी कि चैप्टर वन जो इंट्रोडक्शन है, बेसिक कंसेप्ट है, accounting इन स्टैंडर्ड है and cash basis and accrual basis यानी कि थ्योरी बेस, ये गाइस चैप्टर जो है मैक्सिमम आपके सेवन डेज लेंगे। यानी कि जब आप इन्हें पढ़, पढ़ना स्टार्ट करोगे, टारगेट लो सात दिन के अंदर खत्म करना है, दिन के दो घंटे, डेढ़ से दो घंटे देने हैं। मेरे हिसाब से अगर चलोगे तो मैं कहूँगी कि दो घंटे ज़रूर पढ़ने हैं, ज़रूरी नहीं एक ही बारी में दो घंटा, दिन में एक घंटा पढ़ लिया, रात में एक घंटा, डेढ़ घंटा पढ़ लिया, इस तरीके से, बट कम से कम दो घंटे का समय आपको देना है और सात दिन के अंदर आप ये चैप्टर कंप्लीट कर सकते हो। उसके बाद गाइस आपके जो फिफ्थ accounting इक्वेशन आता है, फिर हमारा आता है डेबिट एंड क्रेडिट रूल आता है, फिर उसके बाद है एक वाउचर चैप्टर जो कि थ्योरीज का एक दिन के अंदर हो जाता है बहुत आसानी से। तो ये तो सिर्फ एक दिन के अंदर हो जाता है। अगर accounting स्टैंडर्ड की मैं बात करूं तो ये दो दिन ले लेता है, इससे ज़्यादा नहीं लेता। बहुत ईजी है कंसेप्ट समझना। और ये अगर मैं बात करूँ तो पाँच से छः दिन, और मैंने तो यहाँ सात दिन लिखे हैं, तब जाके ये टेन डेज बन रहा है। सो accounting इक्वेशन अगर आप करने लगे हो तो पाँच से छः दिन में बहुत आसानी से हो जाएगा।
ये आपका जो डेबिट एंड क्रेडिट रूल है दो दिन में हो जाएगा और उसके साथ साथ वाउचर वाला तो एक दिन का भी चैप्टर नहीं है, बहुत आसान थ्योरी कंसेप्ट है। सो दस दिन मैक्सिमम आपके लिए बहुत है जिसमें आप इसे कंप्लीट कर सकते हो। इसके बाद गाइस जो चैप्टर एट है एक्चुअल में, ये है थोड़ा सा पढ़ने वाला जिसमें जर्नल एंट्रीज पास करनी होती है। और उसके बाद है लेजर पोस्टिंग। लेजर पोस्टिंग एक इजी कंसेप्ट है, अगर आप एक बार ध्यान से समझ लो। सो लेजर तो हमारा एक से दो दिन के अंदर हम उसे समझ भी लेते हैं, प्रैक्टिस भी कर लेते हैं, बट जर्नल है जिसमें हमें छः सात दिन लग जाते हैं प्रैक्टिस के लिए। सो, मैंने मैक्सिमम टेन डेज़ दिया है, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा समय भी अगर आप लोगे कि भाई बीच में एक दिन नहीं पढ़ पाए किसी वजह से कुछ भी है, लेकिन दस दिन के अंदर आप कर सकते हो। अगर गाइस आप इन तीनों चीज़ों को देखो तो मिलाकर आपके ट्वेंटी सेवन डेज़ बनते हैं, ठीक है, जो कि एक महीने से कम का समय है, तो आप बहुत आसानी से टारगेट वाइज इसे कंप्लीट कर सकते हो। उसके बाद के जो चैप्टर है गाइस टेन एंड इलेवन, जो कि आपकी कैश बुक और अदर सब्सिडरी बुक है, तो गाइस ये सात दिन के अंदर बहुत आसानी से हो जाता है। कैश बुक चार से पाँच दिन मान लो और दो दिन इसको मान लो, सात दिन के अंदर बहुत आसानी से कंप्लीट हो जाता है अगर आप पढ़ने बैठोगे तो। नहीं पढ़ रहे तो नहीं होगा, लेकिन अगर पढ़ने बैठ रहे हो तो ये बहुत आसानी से सात दिन के अंदर कंप्लीट हो जाता है। उसके बाद गाइस आपका बैंक reconciliation स्टेटमेंट चैप्टर है, जिस पर मैं स्पेसिफिकली कहूँगी गाइस मेरी वीडियो ज़रूर देखना, न्यू वीडियो भी मैं इस पर बनाने वाली हूँ। ये इतना इजी कॉन्सेप्ट है, पता नहीं क्यों लोग इसे डिफिकल्ट बनाकर पढ़ाते हैं या क्यों लगता है, डोंट नो, बट बहुत इजी कॉन्सेप्ट है B R S bank reconciliation statement, जिसको मैंने सात दिन दिए हैं, बट इसमें चार मेथड है, चार दिन के अंदर या पाँच दिन के अंदर हो जाता है, मैक्सिमम हम सात दिन लेके चलते हैं, ठीक है। इसके अलावा चैप्टर थर्टीन है गाइस, जो कि है डेप्रिसिएशन, जिसे मैं खुद कहती हूँ कि क्लास इलेवेंथ के लिए थोड़ा सा डिफिकल्ट माना जाता है क्योंकि इतना कंसंट्रेशन इस चैप्टर में चाहिए होता है। सो, उसके लिए मैं खुद एग्री करती हूँ कि थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है, इसके लिए हमें मेहनत और समय दोनों देना होता है, यानी कि प्रैक्टिस भी खूब चाहिए और समय भी चाहिए। तो थर्टीन को तो मैं मानती हूँ। फिफ्टीन गाइज आधे घंटे का चैप्टर है, रिजर्व एंड प्रोविजन का, मेरी वीडियो देखोगे आराम से हो जाएगा, मतलब आधे घंटा भी नहीं लगेगा इसके लिए। तो ये जो दोनों चैप्टर मिला के आप पंद्रह दिन maximum, depreciation guys time consuming consuming भी है और प्रैक्टिस भी मांगता है, तो इसके लिए पंद्रह दिन। अब ये हो गया सात और सात चौदह प्लस पंद्रह, टोटल मिला दिए तो ट्वेंटी नाइन डेज, एक महीने से कम का समय। सो गाइज अगर आप देखोगे तो दोनों को मिलाकर भी दो महीने कंप्लीट नहीं हो रहे, यानी कि आप कम मतलब दो महीने कंप्लीट भी नहीं हो रहे और आपका कोर्स आराम से कंप्लीट हो जाएगा, ईजिली कंप्लीट कर सकते हो। बट टारगेट रख के पढ़ाई करो। अगर बिना टारगेट के अभी तक पढ़े हो टेंथ तक तो अब 11th में उसको छोड़ देना। Accounts में सबसे ज़्यादा लेंथी पेपर बच्चों को लगता है, छूट जाता है, याद रखना। तो उसके पीछे रीज़न यही होता है क्योंकि हम जो घड़ी वो रख के प्रैक्टिस नहीं करते, हम सिर्फ प्रैक्टिस ज़्यादा करने पर फोकस करते हैं, क्योंकि टेंथ तक हमने आर डी शर्मा करने की ठानी होती है तो आर डी शर्मा ज़्यादा करनी है, ज़्यादा करनी है, यू लाइक सैम्पल पेपर करना है, इस पर लगे रहते हैं। लेकिन guys eleventh is totally different, जिसमें आपको समय के अंदर क्वेश्चन करना मैटर करता है। आप कितने क्वेश्चन कर रहे हो डजेंट मैटर, लेकिन टाइम के अंदर अगर करना सीख गए तो पेपर पूरा कंप्लीट करोगे। सो, इसलिए टारगेट बनाओ, कोई भी चैप्टर जो भी अभी कर रहे हो सोचो मेरे को दो दिन के अंदर कंप्लीट करना है तो करना है, तीन दिन में करना है तो करना है। इस तरीके से करोगे तभी कोर्स कंप्लीट होगा, रिवाइज होगा और अच्छे मार्क्स आएंगे। और गाइज अगर कोई आपका कोई भी क्वेरी है, ओपिनियन है, आप मेरे साथ youtube में कमेंट के थ्रू या फिर इंस्टाग्राम पर मेरी आईडी है Tabita Massey, मेरे से पूछ सकते हो, बता सकते हो। और इसके अलावा गाइज अगर ये वीडियो आपने पूरी देखी है तो प्लीज़ इसे ज़रूर लाइक करना अगर आपको समझ आई है, पसंद आई है, और अपने कमेंट करना और गाइज चैनल को सब्सक्राइब करना for more videos. Thank you.